भक्तजनों को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। आज नवरात्रि के सातवें दिन माँ कालरात्रि का पूजन किया जाएगा। इस दिन साधक का मन सहस्त्रार चक्र में स्थिर होता है। ये दुष्टों का संहार करती हैं। इनका रूप देखने में अत्यंत भयंकर है, परंतु ये अपने भक्तों को हमेशा शुभ फल प्रदान करती हैं, इसलिए इन्हें शुभंकरी भी कहा जाता है। इनका वर्ण काला है व नेत्र तीन है। माँ के केश खुले हुए हैं और गले में मुंड की माला धारण करती हैं। ये गर्दभ यानी गधा की सवारी करती हैं। इनके नाम का उच्चारण करने मात्र से ही बुरी शक्तियां भयभीत होकर भाग जाती हैं। एक पौराणिक कथा के अनुसार ये रक्त रक्त बीज नाम का राक्षस था। मनुष्य के साथ देवता भी इससे परेशान थे। रक्त बीज दानव की विशेषता यह थी कि जैसे ही उसके रक्त की बूंद धरती पर गिरती तो उसके जैसा एक और दानव बन जाता था। इस राक्षस से परेशान होकर समस्या का हल जानने सभी देवता भगवान शिव के पास पहुँचे। भगवान शिव को ज्ञात था कि इस दानव का अंत माता पार्वती ही कर सकती हैं। भगवान शिव ने माता से अनुरोध किया। इसके बाद माँ पार्वती ने स्वयं शक्ति व तेज से माँ कालरात्रि को उत्पन्न किया। इसके बाद जब माँ दुर्गा ने दैत्य रक्त बीज का अंत किया और उसके शरीर से निकलने वाले रक्त को माँ कालरात्रि ने जमीन पर गिरने से पहले ही अपने मुख में भर लिया। इस रूप में माँ पार्वती कालरात्रि कहलाई। माँ कालरात्रि की पूजा करने के लिए सुबह चार बजे से छः बजे तक का समय उत्तम माना जाता है। इस दिन प्रातः स्नान करके आप माँ की पूजा के लिए लाल रंग के कपड़े पहने। इसके बाद माँ के समक्ष दीपक जलाएं। अब फल फूल मिष्ठान आदि से विधि पूर्वक माँ कालरात्रि का पूजन करना चाहिए। पूजा के समय मंत्र जाप करना चाहिए। तत्पश्चात माँ कालरात्रि की आरती करनी चाहिए। इसके अलावा सप्तमी की रात को में रात्रि में तिल के तेल या सरसों के तेल की अखंड ज्योति भी जलानी चाहिए। आप माँ कालरात्रि को गुड़ या हलवे का भोग लगा सकते हैं, क्योंकि वे बहुत प्रसन्न होती हैं। उनका ये प्रिय भोजन है और भक्तों की मनोकामना पूर्ण करती हैं। बोलिए माँ कालरात्रि की जय। दुर्गा माता तेरी सदा ही जय।